हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे फैक्टराइज करते हैं इसका एक बेहद ही शानदार ट्रिक को देखने जा रहे हैं, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है? A x square plus b x plus c equal to zero. हम लोगों ने पहले इसको मिडिल टर्म को स्प्लिट करके जानते हैं कि इसको फैक्टराइज किया जाता है। अब बिना मिडिल टर्म को स्प्लिट किए कैसे फैक्टराइज करते हैं मात्र दो सेकेंड में हम लोग अभी सीखेंगे, ठीक है। तो हमको क्या करना है, बस ए और सी का यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा दो क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा है। पहला क्वेश्चन है thirty nine x square plus one thirty two x plus forty five equal to zero. हम लोग क्या करेंगे, बस यहाँ कॉन्सेप्ट को सीख लेना है। सबसे पहले हम लोग कॉन्सेप्ट सीखते हैं ट्रिक का कॉन्सेप्ट। ट्रिक का भी कॉन्सेप्ट होता है, क्योंकि ट्रिक ऐसे ही नहीं लगता है। ट्रिक को लगाने के लिए पहले उसके कॉन्सेप्ट पे काम करना होता है, ठीक है। कॉन्सेप्ट पे काम कीजिए, अब दो सेकेंड में बनाइए। तो कॉन्सेप्ट क्या है कि ये थर्टी नाइन है, इसको दो नंबर के प्रोडक्ट में लिखना है, ठीक है। तो हम इसको थर्टीन से डिवाइड कर दे रहे हैं, थ्री टाइम्स डिवाइड होगा, ऐसे लिख लेंगे थर्टीन इंटू थ्री, ठीक है। फिर सी को फोर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड किए, फाइव इंटू नाइन, ठीक है। इस तरह से लिख लिए। अच्छा, लिखने के बाद क्या करना होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके पहले चेक कर लेंगे, डायरेक्ट नहीं लिखेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके पहले चेक करना है। क्या चेक करना है, thirteen into nine one seventeen है ना, और थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। तो ये समझ रहे हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करके पहले यहाँ लिख लेंगे, देखेंगे कि ऐड करने पर वन थर्टी टू आ रहा है या सब्सट्रैक्ट करने पे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड कर देंगे, ऐड करने का मतलब दोनों का साइन सेम रहेगा, ठीक है। ऐड करने का मतलब दोनों का साइन सेम रहेगा और 132 आ जाएगा, ठीक है। तो समझ में आया कि ये जो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन सही है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन सही है का मतलब क्या है कि अब हम डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। डायरेक्ट आंसर निकालने का मतलब डायरेक्ट लिखेंगे, कैसे, तो लिखेंगे थर्टीन एक्स प्लस ये फाइव, कोई साइन नहीं है मतलब प्लस है, ठीक है। यहाँ पे अभी हम लोग देख लिए है प्लस का यूज करना है। फिर से यहाँ three x plus nine, three x plus nine, समझ में आया क्या? तो कितना टाइम लगा, अगर ये हमको समझ में आ रहा है, इस पे थोड़ा सा काम कर लेंगे तो दो सेकेंड में इसको लिखेंगे, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो ये इस तरह से फैक्टराइज हो गया, ठीक है। सेकेंड हम इसको देख लेते हैं ना भाई, ठीक है। तो ट्वेंटी को लिख रहे हैं फोर इंटू फाइव, ठीक है, और ये थर्टी को लिख रहे हैं सिक्स इंटू फाइव, ऐसा लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख रहे हैं, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, ठीक है, फाइव इंटू सिक्स क्या आया, थर्टी, ठीक है। अब दोनों को ऐड कीजिए फिफ्टी, यहाँ तो फोर्टी नाइन है, आ नहीं रहा है, अरे वाह ये तो गड़बड़ हो गया ट्रिक, नहीं बाबू अभी हम लोग ध्यान देंगे। यहाँ क्या है, नहीं आया, माइनस करके देख रहे हैं तो अरे टेन आ रहा है, नहीं हो रहा है, मतलब ट्रिक काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ऐसा क्यों है भाई, तो ऐसा इसीलिए है क्योंकि हम इसको उल्टा लिख दिए होंगे, ठीक है। तो बस क्या करना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ फाइव लिखिए और यहाँ सिक्स लिखिए। अब देखिए magic, six into four twenty four, five into five twenty five, अब ऐड करके देखिए कितना आया, फोर्टी नाइन आ गया ना। हाँ, तो बस कभी वैसा आ जाए केस तो हमको इसको क्या करना है, चेंज करके देख लेना है, ठीक है। तो मतलब सही है। अब आंसर क्या लिखेंगे, डायरेक्ट आंसर लिखेंगे, four x plus five, four x plus five, फिर क्या है फाइव एक्स plus six. तो इस तरह ये ट्रिक काम करता है। एक बार हम लोग को क्रॉस चेक करना है, ठीक है, क्रॉस चेक कीजिए, दो सेकंड में आंसर लिखिए, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग अब क्या करते हैं, आर डी शर्मा और N C sorry R D Sharma, R S Agarwal, NCERT का जो भी बहुत अच्छे क्वेश्चन है उसको अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप कॉन्सेप्ट समझिए, पहले क्या करना है कि दोनों नंबर को हमको प्रोडक्ट में लिखना है, दो नंबर के प्रोडक्ट में, इसको भी और इसको भी लिखे, इसको थर्टीन इंटू थ्री, इसको लिखे five into nine, cross multiply करके देखिए thirteen into nine one seventeen, three into five fifteen, add करके देखिए वन थर्टी टू आ रहा है, मतलब सही है, साइन चेंज नहीं करना है। यहाँ भी क्या देखे कि ट्वेंटी को लिख रही है फोर इंटू फाइव, थर्टी को लिखे थे सिक्स इंटू फाइव नहीं चला था, फाइव इंटू सिक्स लिए, मजा आ गया। तो मजा आते रहेगा, आप लोग इस पर काम करते रहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग दो चार पांच क्वेश्चन अभी देखेंगे और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ एनसीईआरटी आर एस अग्रवाल आर डी शर्मा का जो मुझे सबसे टफ प्रॉब्लम लगा उसको मैं यहाँ पे लिया हूँ, ठीक है। और भी हम लोग रूट वाला भी लेने वाले हैं और बहुत सारा लेने वाले हैं, ठीक है। तो अभी पहले ये तीन प्रॉब्लम को देखिए, क्या कह रहा है, six x square plus x minus twelve equal to zero, ऐसा लिख लीजिए, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, इसको लिख लिए है टू इंटू थ्री, इसको लिख लिए फोर इंटू थ्री, देखिए two into three six, four into three twelve, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई किए, टू इंटू थ्री क्या आया सिक्स, थ्री इंटू फोर क्या आया ट्वेल्व, ठीक है। यहाँ लाना कितना था वन, कुछ नहीं मतलब क्या है वन, तो सिक्स माइनस ट्वेल्व वन नहीं आ रहा, ट्वेल्व प्लस सिक्स मतलब जोड़ने या घटाने से वन नहीं आ रहा, मतलब कुछ गलती है, है ना, कुछ गलत, ठीक है। तो कुछ गलत है तो इसको चेंज कर लीजिए ना, यहाँ थ्री यहाँ फोर कीजिए, ठीक है। अब देखिए four into two, two into four eight और थ्री इंटू थ्री नाइन, ठीक है। तो अब नाइन में से क्या करेंगे, एट को माइनस कर लेंगे, तो एट वाला क्या रहेगा, निगेटिव रहेगा, ठीक है। तो एट आया कहाँ से है भाई, तो टू इंटू फोर यहाँ से, तो एट को निगेटिव कर लीजिए, इधर बस साइन चेंज कर देंगे, ठीक है। फोर का साइन माइनस कर देंगे बस, इसलिए क्योंकि नाइन में से एट माइनस करना है, ठीक है, समझ में आया। अब क्या करेंगे, डायरेक्ट आंसर लिखेंगे two x plus three, two x plus three, फिर यहाँ क्या लिखेंगे three x minus four, three x minus four, बस इसमें एक्स से मल्टीप्लाई करके जो है यहाँ वही लिख देना है, two x plus three, three x minus four. मजा आया। चलिए यहाँ देखिए ये टू इंटू थ्री, सिक्स को लिखे टू इंटू थ्री, ये थ्री को लिखे थ्री इंटू वन या वन इंटू थ्री, देखते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई किए टू थ्री थ्री जा नाइन, अब देखिए नाइन और टू इलेवन आ जा रहा है, मतलब मजा है ना भाई, डायरेक्ट ऐड करने पे, मतलब साइन भी चेंज नहीं करना है, direct answer two x plus three और थ्री एक्स प्लस वन। समझ में आया क्या? तो ये है ट्रिक, इसको ट्रिक बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ देखिए forty eight x square minus thirteen x minus one equal to zero. Forty eight को क्या लिख सकते हैं हम लोग, बहुत सारा तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है, सिक्स इंटू एट लिख सकते हैं बिल्कुल। यहाँ वन को हम वन वन ही रहने देते हैं, नहीं हाँ, तो यहाँ क्रॉस चेक हम लोग करके देख रहे हैं। क्रॉस चेक क्या करना है, six into one six, eight into one eight, क्या एट माइनस सिक्स टू आ जा रहा है, सिक्स प्लस एट फोर्टीन आ जा रहा है, ये थर्टीन लाना है, तो ये गलत है। तो गलत है तो इसको तो चेंज कर नहीं सकते, तो हमको इसको चेंज करना होगा, नहीं तो हम लोग फोर्टी एट को लिख रहे हैं सिक्सटीन इंटू थ्री, ठीक है, सिक्सटीन इंटू थ्री, और वन को तो वन इंटू वन ही लिखेंगे, नहीं। अब मल्टीप्लाई करके देखें तो सिक्सटीन ये थ्री, सिक्सटीन माइनस थ्री क्या आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है, ये थ्री वाले इसको माइनस करना है। मेरा आंसर अब डायरेक्ट आने वाला है, क्या आंसर होगा, sixteen x minus one, sixteen x minus one into क्या होगा, three x plus one, three x plus one. तो ये है मेरा ट्रिक। तो कैसा लगा ट्रिक, देखते हैं कुछ और क्वेश्चन को। तो अब हम लोग रूट वाले प्रॉब्लम को देखते हैं। रूट वाले प्रॉब्लम में बहुत स्टूडेंट फंस जाते हैं, ठीक है। तो मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन को यहाँ पे सिलेक्ट किया है और इसको हम लोग दो सेकेंड के अंदर सॉल्व करेंगे। तो देखिए कैसे सॉल्व होता है। Root three x square plus ten x plus seven root three. और रूट थ्री को क्या लिख सकते हैं भाई, रूट थ्री इंटू वन, और क्या लिख सकते हैं, और तो कुछ नहीं लिख सकते हैं। सेवन रूट थ्री को बहुत करेंगे तो सेवन इंटू रूट थ्री ऐसे लिख सकते हैं, नहीं तो अच्छा आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमको चेक भी कर लेना है। Root three into root three three, seven one into seven seven, मतलब सही है। सेवन प्लस थ्री क्या हो जाएगा, टेन। मतलब हमको कुछ नहीं करना है, साइन भी चेंज नहीं करना है। Root three x plus seven, इसका आंसर क्या होने वाला है, root three x plus seven into क्या हो जाएगा, one plus root three, one का मतलब x plus root three equal to zero, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ये आंसर है। तो कितना मजा आ रहा है, नहीं बहुत मजा आ रहा है। चलिए अब यहाँ हम लोग देखते हैं रूट थ्री को फिर से क्या लिखेंगे, रूट थ्री इंटू वन या one into root three. Six root three को क्या लिख सकते हैं, सिक्स इंटू रूट थ्री। हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके चेक कर लेंगे, ठीक है। तो अभी चेक कर रहे हैं, root three into root three three, one into six six, अरे सिक्स प्लस थ्री तो नाइन ही होता है और सिक्स माइनस थ्री थ्री ही होता है, लेकिन लाना क्या है इलेवन। तो ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको चेंज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि रूट थ्री ये तो ठीक ही है, इसी को चेंज करना है। पहले इधर चेंज हो रहा है तो इसको ही चेंज करेंगे। तो कैसे करेंगे, तो ऐसा समझिए कि सिक्स को टू से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, तो बचेगा क्या थ्री रूट थ्री। समझ में आया क्या? हाँ। अब क्या करना है, अब क्रॉस चेक करके देखते हैं। Root three into root three three, three into three nine, nine और ये क्या हो गया टू, तो नौ और दो क्या होता है ग्यारह। हाँ, तो नौ दो ग्यारह। अब हमको नौ दो ग्यारह हो जाना है, कैसे, root three x plus two, sign change नहीं करना है, root three x plus two, ये हो जाएगा x plus three root three, x plus three root three. तो इस तरह से हम लोग कोई भी क्वेश्चन दे, रूट वाला हो बिना रूट वाला हो, हम लोग कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग इसको देखते हैं। यहाँ क्या है भाई, थ्री रूट सेवन, हम क्या लिख सकते हैं, root seven into क्या यहाँ थ्री, यही तो कर सकते हैं ना। रूट को हम लोग ऊपर रख रहे हैं, आप नीचे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रूट सेवन इंटू थ्री, और रूट सेवन को क्या लिख सकते हैं, वन इंटू रूट सेवन, ठीक है। तो ऐसे करने से हमको क्रॉस चेक करना पड़ेगा। क्रॉस चेक करके देखते हैं, root seven into root seven seven, three into one three. अब देखिए सेवन प्लस थ्री टेन हो जा रहा है, है लाना है फोर, तो सेवन माइनस थ्री करेंगे तो क्या होगा, जिससे थ्री आया है उसमें निगेटिव, तो यहाँ निगेटिव लग जाएगा। आंसर मेरा होगा root seven x minus one, root seven x minus one into क्या हो जाएगा three x, three x plus root seven, three x plus root seven, ठीक है। तो इस तरह से ये काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत मजा आने वाला है आपका पूरा I S Agarwal, NCERT, RD Sharma सब क्वेश्चन इससे हो जाएगा, ठीक है। फोर रूट सिक्स क्या लिख सकते हैं, तो ऐसे लिखिए ना भाई, टू रूट थ्री और टू रूट टू, ऐसे भी तो हम चाहे तो लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि two into two four, root three into root two root six, ठीक है। ऐसे लिखिए, ये टू रूट सिक्स को क्या लिख सकते हैं, तो इसको भी अब ऐसे ही लिखना होगा, तो कहीं टू रूट टू लिख दीजिए और कहीं लिख दीजिए रूट थ्री। अब क्रॉस चेक कीजिए, क्रॉस चेक करना है, टू इंटू थ्री क्या हो जाएगा सिक्स, और ये हो जा रहा है two into two four, four into two eight, तो सिक्स इंटू एट नहीं बना, नहीं काम बना। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कुछ और सोचते हैं ना, कुछ और सोचिए, सोचिए यहाँ बस, अरे क्वेश्चन बहुत अच्छा है तो थोड़ा बहुत तो सोचना पड़ेगा, इस पर काम करना पड़ता है, हाँ तब ट्रिक अप्लाई होता है ना। हाँ इसको रूट थ्री, इसको फोर रूट टू करके देखते हैं, ठीक है। ये है फोर रूट टू, तो देखिए root three into root three ये आ गया थ्री, ये हो गया four into two eight, eight into two sixteen, तो ये सिक्सटीन इंटू थ्री, ठीक है भाई, सिक्सटीन माइनस थ्री थर्टीन आ जाएगा, नहीं तो sixteen minus three, three minus में मतलब थ्री को निगेटिव करना है, थ्री को निगेटिव करना है, थ्री को निगेटिव ऐसे मतलब इसको निगेटिव करना है, तो आंसर क्या आने वाला है, root three x plus two root two, और क्या आंसर into root two x minus root three, तो ये है इसका आंसर, ठीक है। तो इस तरह से ये अच्छा है। हम लोग और अभी रूट वाले क्वेश्चन को देखेंगे तो और देखते हैं, ठीक है। चलिए दो तीन और क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। तो मेरा आठवां क्वेश्चन यहाँ है, three x square minus two root six x plus two, तो हम थ्री को लिख रहे हैं यहाँ root three into root three, ठीक है, और टू को लिख रहे हैं root two into root two, ठीक है। ऐसा करने से क्या हो जाएगा भाई, ऐसा करने से देखिए ये रूट थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा रूट सिक्स, और root three into root two ये भी हो गया रूट सिक्स, ठीक है। अब देखिए माइनस टू रूट सिक्स लाना है तो मतलब दोनों को माइनस करना है, दोनों को माइनस का मतलब दोनों यहाँ माइनस रहेगा, ठीक है, तभी तो minus root six minus root six minus two root six होगा। तो आंसर क्या होगा, root three x minus root two, root three x minus root two into क्या हो जाएगा root three x minus root two.
Root three x minus root two equal to zero. तो इस तरह से हम लोग इसको क्या कर दिए, फैक्टराइज कर दिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं इस प्रॉब्लम को। इस प्रॉब्लम को यहाँ फोर को हम लोग क्या लिखेंगे, two into two, a square minus b square को क्या लिखेंगे, ए प्लस बी और ए माइनस बी। हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके चेक कर ले रहे हैं। ये हो जाएगा two a minus two b, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो two a plus two b, ठीक है। लाना क्या है, फोर बी, फोर बी लाना है मतलब इसको माइनस करना होगा, ठीक है। क्या करना है, इसको माइनस करना है, इसको माइनस करना है मतलब यहाँ पे माइनस करना है, two a minus two b यहाँ माइनस करना है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा मेरा, आंसर मेरा हो जाएगा डायरेक्ट, देखिए two x plus a plus b ऐसा इंटू इंटू क्या होगा भाई, two x minus two x minus a minus b equal to zero. तो इस तरह से हम लोग डायरेक्ट फैक्टराइज करते हैं बहुत ही कम समय में, ठीक है। अब हम लोग यहां देखते हैं तो ये फोर को फिर से लिख रहे हैं टू टू, ये a four minus b four को a square plus b square into a square minus b square लिख रहे हैं, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख रहे हैं तो क्या हो जाएगा, देखिए two a square minus two b square, ठीक है। फिर करेंगे तो ये हो जाएगा two a square plus two b square, ठीक है। अब हमको क्या लाना है, माइनस का फोर ए स्क्वायर, तो यहां भी माइनस करना होगा और यहां भी माइनस करना होगा, तभी तो ये हो जाएगा minus two a square minus two a square, minus का फोर ए स्क्वायर ये कट जाएगा, इसको टेंशन नहीं लेना है, बस हमको देखना है जो लाना है उस पर देखना है, ठीक है। तो माइनस का टू ए स्क्वायर, माइनस का टू ए स्क्वायर आया। अब हमका आंसर क्या, मेरा आंसर क्या होने वाला है, टू एक्स माइनस, ऐसे देखिए two x minus a square plus b square into two x क्या है minus a square minus b square, ये मेरा आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। दो तीन क्वेश्चन और देखते हैं और आपका पूरा एक्सरसाइज खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो दो तीन और कर ही लेते हैं। तो चलिए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग ट्रिक के साथ सॉल्व करते हैं। X square plus five x minus a square plus a minus six, ये ए है, ठीक है। अब हमको पहले तो इसी को सॉल्व करना होगा, नहीं तो क्या है ये a square plus a minus six, ठीक है। इसी को पहले तो फैक्टराइज करना होगा। तो इसको कैसे फैक्टराइज करेंगे, यहाँ कुछ नहीं है, वन वन वन, इसको लिखेंगे टू थ्री, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई किए थ्री टू आया, ठीक है। क्या लाना है, प्लस का ए, मतलब टू वाला निगेटिव रहेगा, तो क्या करेंगे इसको निगेटिव कर दिए, ठीक है। तो हो जाएगा ए माइनस टू और ए हो जाएगा ए प्लस थ्री। तो ये क्या आने वाला है, a minus two a plus three. तो हम लोग इसको क्या लिखेंगे, a minus two a plus three. तो चलिए लिखिए वन इंटू वन, ये हो जाएगा ए माइनस टू और ए प्लस थ्री।
क्रॉस मल्टीप्लाई करना है अब हम, अब क्रॉस मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो क्या आएगा, ए प्लस थ्री और ए माइनस टू। लाना क्या है, फाइव एक्स, तो क्या करेंगे, फाइव एक्स लाना है तो यहाँ माइनस करना होगा, तभी तो ए कट जाएगा और माइनस माइनस ए प्लस हो जाएगा। तो ए माइनस टू के पास क्या करना है, माइनस लगाना है, ठीक है। तो आंसर मेरा डायरेक्ट मिलने वाला है x minus a minus two. इसमें क्या मिलेगा, x plus a plus three, x plus a plus three, ठीक है, इस तरह से। अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखने वाले हैं, ठीक है। तो b square minus b minus twenty direct वो बन जाएगा, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। तो ये वन वन है और इसको हम लोग लिखेंगे क्या, b minus four, b minus five और बी प्लस फोर, ऐसा आ रहा है वो, आप लोग करके उसको देख लीजिएगा, b minus five b plus four. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख रहे हैं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे क्या आ रहा है, बी प्लस फोर और बी माइनस फाइव। लाना क्या है, लाना क्या है, लाना क्या है, two b minus one, two b minus one कैसे आएगा, तो दोनों को ऐड करना होगा, तो दोनों को क्या करना है, ऐड करना है, ऐड करना है मतलब साइन चेंज नहीं करना है। तो डायरेक्ट आंसर बोलिए, डायरेक्ट आंसर होगा x plus b minus five, ये होगा x plus b plus four, x plus b plus four. तो इस तरह से हम लोग फैक्टराइज करते हैं, इस तरह से फैक्टराइज करते हैं, यही है फैक्टराइजेशन का असली मेथड। चलिए अब हम लोग इसको देख लेते हैं। तो ये लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है मेरा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर तो करना ही है, नहीं। चलिए, तो ये फोर एक्स स्क्वायर को हम लिख, लिख रहे हैं two into two, a square into b square को लिख रहे हैं a square into b square, ले भाई सही है। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख रहे हैं तो ये हो रहा है टू बी स्क्वायर और टू ए स्क्वायर। लाना क्या है, two a square plus b square, मतलब ऐड कर देंगे, ऐड करेंगे मतलब साइन चेंज नहीं करेंगे, साइन चेंज नहीं करना है मतलब मुस्कुरा कर लिखना है two x plus a square into two x plus b square. तो ये आपका फैक्टराइजेशन समाप्त हुआ। कैसा भी फैक्टराइजेशन इस मेथड से आप लोग बनाइए और बहुत मजे कीजिए, ठीक है। तो आज इतना ही रखने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन का और भी कंप्लीटिंग स्क्वायर वगैरह है उसका भी ट्रिक लाने वाले हैं, ठीक है। तो।